अब भालू के आतंग से सामा हुआ है अविवाजी सर्गुजा जीला जो हाथियों के आतंग से हमेशा से प्रभावित है तो वही अब समुचा जीला भालू के आतंग से भी धरा रहा है जंगली जानवरों का आतंग लागाता बढ़ता जा रहा है लेकिन बन दिधा ग्रामडों को जाप रूपने की कर पा रही है जिससे वह अपनी जान को बचा सके हैं बता दे कि सरकुचा जीले में हात्यों का आतंग तो पहने से ही है लेकिन अब भालू के आतंग से भी ग्रामड डरे और साहमें हुए है इस कड़ी में भालू के हमले से उदैपूर बवन परिछेतर के ग्राम पंडरी पानी में शुबा पांच बचे स्वाच के लिए बाहर जा रही पच्चास वर्षी अधेर महिला फूले वाई भालू के हमले से कम भी रूप से घाल लो गई जिसके बाद परिछनों ने ततका समधाय स्वास्ट केंद्र उदैपूर लाया जहां प्रात्मे कुपचार के बाद वेहतर इलाज के लिए अंभिकापूर रिक्षर कर दिया विया वही सुत्रों की मारे तो करीब एक महीडे में भालू के हमले से आधा दर्जेन लोग खायल हो चुके है पेसे सर्कूजा से पारतमास से की एखास रिपूर कंडरी पानी भालू काड़ दिया है माता जी को जो दो भालू थे और जो सवच करने के लिए गए थी वह आपस आते समय जो ज़स्ट तरवाजा के पास पहुंची इसके बाद भालू पकड़ लिया उसके और पकड़ने के बाद गीरा आके काटा वो यहां काटा है और थोड़ा सा इधर और यह वाला नीचे और इधर और फिर चिल्लाई चिल्लाने के बाद हम लोग उठे उठने के बाद भालू को पुदा आया फिर इसको अस्पता लेकिया है कहा बिलाई राज करें उधर पूर फिर वहां से ठाका उपकिये इसके बाद आमियापूर भीतिये